हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान लीची का सेवन कितनी मात्रा में करना चाहिए, लीची के कितने ज़्यादा फ़ायदे और कितने नुकसान होते हैं, कई सारी बातें आपने ऐसे भी सुनी होगी कि प्रेगनेंसी के दौरान लीची का सेवन नहीं करना चाहिए। हर एक सीजनल फ्रूट्स काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, तो सीजन के फ्रूट खाना बहुत ज़रूरी भी होता है प्रेग्नेंट महिला के लिए। लेकिन ऐसी कंडीशन में आपके मन में यह सवाल ज़रूर आता होगा कि क्या ये फल मेरे लिए लाभदायक हैं या फिर नहीं है। तो आज इन्हीं सारी बातों के विषय में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक निवेदन है कि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई सभी हेल्पफुल वीडियोस आपको डेली देखने को मिलती रहेंगी। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, होता क्या है कि लीची के अंदर बहुत ही अच्छी मात्रा में बहुत सारे मिनरल्स, विटामिन्स और भी कई सारे ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान लेने से आपके फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। यूँ तो हर एक सीजनल फ्रूट्स आपकी प्रेगनेंसी में फ़ायदा ही पहुंचाती है।
और दोस्तों
तो डॉक्टर्स भी आपको यही सलाह देते हैं कि आपको हर एक फ्रूट्स जो सीजनल के होते हैं वो ज़रूर खाने भी चाहिए। आपका मन भी करता है, जैसे कि गर्मियों में आम का सेवन करना, लीची का सेवन करना, तरबूज का सेवन करना, और गर्मियों के मौसम में बहुत ही अच्छे फल मीठे और रसीले बहुत ज़्यादा आपको मिलते भी हैं। तो देखिए, ऐसी परिस्थिति में लीची का सेवन हमें करना है या नहीं, उससे पहले हम इसके फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं। लीची के अंदर बहुत ही अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जो महिला के शरीर के अंदर की जो जितनी भी अशुद्धियां होती हैं उसे बाहर करता है। आपके स्टमक से संबंधित ये आपको फ़ायदा पहुंचाता है, पेट संबंधित परेशानियों को ठीक करता है। त्वचा से संबंधित कोई भी दिक्कत है आपकी प्रेगनेंसी में तो वो इसको भी ठीक करता है। इसके अलावा लीची के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं वो और भी इनिशियल स्टेज पे आपके बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। लीची के अंदर फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और विटामिन सी से महिलाओं की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। प्रेग्नेंट महिला की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी लेवल ऑलवेज कम होती है, जिसकी वजह से वो बार बार बीमारियों के चपेट में आते हैं। लेकिन लीची के सेवन से आपको अच्छी मात्रा में विटामिन सी मिलेगा, जिससे आपकी इम्यूनिटी सिस्टम, इम्यूनिटी लेवल बहुत ज़्यादा बेहतरीन बनी रहेगी। लीची के सेवन से कॉन्स्टिपेशन संबंधित प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके पेट में खराबी, गड़बड़ी रहती है, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम होती है, अपच की परेशानी होती है, तो ये सभी चीज़ को लीची बहुत आसानी से दूर कर देती है। लीची के अंदर पॉलीफिनोल्स पाए जाते हैं और ये पॉलीफिनोल्स आपके बेबी को हेल्दी रखने के लिए, आपके बेबी के हार्ट बीट को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, हर एक फ्रूट्स को खाने का सही समय, सही तरीका होता है और अगर इसको आप एक नियमित मात्रा में नहीं खाएंगे, बहुत ज़्यादा लेंगे तो उसके नुकसान भी होते हैं। तो आइए जान लेते हैं लीची खाने से आपको कौन-कौन से नुकसान हो सकते हैं।
लीची गर्म तासीर का फ्रूट होता है। गर्म तासीर के फ्रूट के वजह से लीची अगर अत्यधिक मात्रा में आप खाती हैं तो आपको इससे कई सारी परेशानियां हो सकती है। जैसे कि आपका पहला, दूसरा और तीसरा महीना चल रहा है तो लीची के सेवन से मिसकैरेज भी हो सकते हैं अगर आप इसको भारी मात्रा में खा लेती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, लीची को खाने से कई महिलाओं को एलर्जी जैसी भी फीलिंग्स हो सकती है। अगर आपकी त्वचा बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है तो फ्रेंड्स आपको खुजली की प्रॉब्लम, रैशेस की प्रॉब्लम लीची खाने से हो सकती है। तो इस वजह से अगर आपको लीची खाने के बाद ऐसी कोई भी एलर्जी के सिम्टम्स दिखाई देती हैं, उसी दौरान से लीची खाना तुरंत आपको बंद कर देना चाहिए। लीची में बहुत ही भारी मात्रा में शुगर होता है तो ये आपके ब्लड में शुगर लेवल को भी बढ़ा सकता है।
है।
अत्यधिक लीची के सेवन से फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान शुगर की परेशानी यानी जेस्टेशनल डायबिटीज़ का भी खतरा बना रहता है। एक वजन जो आपका बहुत ही ज़्यादा प्रेगनेंसी के दौरान बढ़ता है, प्रेगनेंसी गेन करने के बाद लगभग 12 से 15 किलो एक अमूमन नेचुरल तरीके से वज़न बढ़ना काफ़ी कॉमन होता है। लेकिन अगर आपका वज़न बहुत ही ज़्यादा अनियंत्रित रूप से प्रेगनेंसी में बढ़ रहा है तो लीची खाने से आपका वेट कंट्रोल भी होता है। अब दोस्तों आपको ये ज़रूर जानना चाहिए कि लीची का सेवन आप कितना कर सकती हैं। दिन भर में फ्रेंड्स चार से पाँच लीची का सेवन आप कर सकती हैं। इससे ज़्यादा लीची का सेवन आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। अगर आपको लीची की क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है तो एक बार अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि डॉक्टर आपकी मेडिकल हिस्ट्री को देखते हुए आपको गाइडेंस देते हैं किसी भी डाइट प्लान का या फिर किसी भी आपको रूटीन में अगर डेली बेसिस पे प्रेगनेंसी के दौरान चेंज करना है तो, तो इसलिए अपने डॉक्टर से ज़रूर परामर्श ले लें।
देखिए फ्रेंड्स इसके।
लीची को खाने से पहले कुछ सावधानियों को बरतना बहुत ज़रूरी है। लीची के ऊपर बहुत सारे पेस्टिसाइड्स डाले जाते हैं जो जहरीले होते हैं, इसलिए लीची को अमूमन धो के और बहुत ही अच्छे से हो सके तो पानी में डिप करके रख दीजिए 15-20 मिनट के लिए, उसके बाद निकाल के खाइएगा स्किन रिमूव करके, तो ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए होगा। लीची खाने से पहले फ्रेंड्स लीची के जो माउथ होता है, जो माउथ की कैविटी होती है, वहाँ पे कीड़े भी हो सकते हैं जो हानिकारक होते हैं, तो लीची को देख करके खाएं, जो फ्रेश लीची है वही खाएं। लीची जो सीजनल में आते हैं आपको वही खाने चाहिए, ऑफ सीजन के लीची आपको बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए। मीठे मीठे लीची का ही सेवन करें और बहुत ज़्यादा पके हुए लीची का भी सेवन आपको नहीं करना चाहिए। तो ये कुछ बातों का ज़रूर विशेष रूप से ध्यान रखिए, आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी रहेगी और लीची खाने की क्रेविंग भी आपकी बहुत ज़्यादा ठीक रहेगी। लीची एक गर्म तासीर की चीज़ है, अगेन तो बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में इसको डेली बिल्कुल कंज्यूम ना करें। I really hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। आपको वीडियो कैसी लगी है एक लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं और आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट या फिर आप मुझे मेल कर सकती हैं। अगली बार फिर से मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना रखिएगा पूरा ध्यान। Take care and thank you.